हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my channel Zara tasty kitchen. आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी Garlic Paratha और इसकी खासियत ये है कि आप इसे बिना आटा गूंधे और बिना बेले इसको बनाएंगे तो ये बहुत इजी है, बिगनर्स इसे बना सकते हैं और ये बहुत टेस्टी लगता है। तो स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने एक बोल ले लिया और बोल में ऐड कर दिया मैंने मैदा। दो कप मैदा मैंने लिया, इसको मैंने चाल के रखा हुआ था। उसके बाद मैंने डाल दिया इसको। आप इसमें डालूँगी नमक यानी कि सॉल्ट टू टीस्पून और चीनी वन टेबल स्पून। खड़ी चीनी ही मैंने डाल दी है क्योंकि इसको अभी हम लोग घोल मिक्स करेंगे तो चीनी डिज़ोल्व हो जाएगी। इन सबको अच्छे से मिक्स किया और उसके बाद इसमें ढाई कप पानी डालेंगे। दो कप मैदा लिया है तो ढाई कप पानी इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, ठीक है। तो ये मैंने डाल दिया और इसका घोल बना लेते हैं। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना हो और ये बिल्कुल अच्छे तरीके से घोल रेडी कर लेंगे और चीनी भी अच्छे तरीके से घुल जाएगी जब आप इसको मिक्स करेंगे। और एक से दो टेबल स्पून पानी मैंने और डाला है। इसका रीज़न ये है कि मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था, तो आपको कंसिस्टेंसी इतनी परफेक्ट रखनी है कि बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो और बहुत पतला भी ना हो। बहुत पतला हो गए तो पराठे फिर बिल्कुल अजीब से बनेंगे। तो उसके बाद इसमें मैंने दो टीस्पून बारीक चॉप्ड फ्रेश गार्लिक मैंने ऐड कर दिया है, बारीक बारीक काट के, और दो हरी मिर्ची को भी बारीक कट के कट करके डाला है। और धनिया मैंने थ्री टेबल स्पून डाल देना है या अंदाजे से आप डाल सकते हैं। और दो टेबल स्पून तेल। जब मैं टेबल स्पून बोलती हूँ मतलब कि बड़ा चम्मच, और टी स्पून बोलती हूँ तो छोटा चम्मच। तो टेबल स्पून बोल रही हूँ मतलब बड़ा चम्मच। जो छोटा चम्मच घर में होता है उसको ढाई चम्मच मिला के वन टेबल स्पून बनता है। उसके बाद मैंने इसमें ऐड कर देना है चाट मसाला और काली मिर्च का पाउडर, एक एक चम्मच दोनों मैंने डाल दिया। इसको आप डाल के मिक्स कर लें। आपका मन नहीं है चाट मसाला डालने का तो मत डालें, लेकिन इससे एक अच्छा सा चटपटा टेस्ट आ जाएगा आपके पराठों में। और ये देखिए घोल कितना अच्छा बना है, इस बहुत गाढ़ा भी नहीं है और बहुत पतला भी नहीं है, तो मीडियम थिक कंसिस्टेंसी इसकी रखनी है। और अब एक पैन चढ़ा लेना है, पैन को गर्म करेंगे। इसकी खासियत पराठे की ये है कि बहुत सॉफ्ट बनते हैं, तो आपको बस ये ध्यान देना है कि जो पैन है वो बहुत गर्म नहीं रखना है, वरना फिर वो ख़राब बनेंगे पराठे आपके। तो स्टार्टिंग में जब आप बैटर डालें तो एकदम धीमी आंच पे डालें, उसके बाद बाद में आप इसे तेज़ करके सेकेंगे। तो अभी इस फ्ले फ्लेम जो बिल्कुल मैंने स्लो रखा है, मक्खन मैंने पैन में अप्लाई किया ब्रश से, और आप चाहें तो तेल लगा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप वो लगाएं, मक्खन ही लगाएं। तो उसके बाद देखिए मैंने पराठे को पलट लिया है और देख सकते हैं आप। अब हल्का सा बटर मैं दूसरे साइड भी अप्लाई कर रही हूँ और इसको अच्छी तरीके से सेक के दूसरे साइड पलट लेंगे। तो ठीक है, अब इस साइड भी हल्का सा मैं बटर लगा रही हूँ और इसको अब फ्लेम आप इस स्टेज पे तेज़ कर सकते हैं क्योंकि अब हमें इसमें स्पॉट्स चाहिए, यानी पराठे में जब सेकते हैं तो ब्लैक स्पॉट्स आते हैं, उस तरीके का हमको लुक चाहिए।
तो इसको जो है अब मैं सेक ले रही हूँ दोनों तरफ। फ्लेम मीडियम हाई मैंने रखा हुआ है और इसको हल्का सा प्रेस करते हुए सेकेंगे। आपके देखिए पराठे इस तरीके से जब हो गए तो ये देखें आप, तो कितना यमी पराठा बन के तैयार हो गया। देखिए कितना इजी था इसको बनाना। तो दूसरा तरीका ये है कि आप Garlic Paratha अंडे के साथ भी बना सकते हैं, यानी कि जैसे आप पराठा अंडा खाना चाहते हैं नाश्ते में, तो उस तरीके से मैंने इसमें एक अंडा डाल दिया पराठे के ऊपर और उसमें मैंने नमक स्प्रिंकल कर दिया थोड़ा सा, दो तीन चुटकी, और उसके बाद इसमें जाएगा काली मिर्च का पाउडर, पिसी हुई काली मिर्च थोड़ा सा छिड़क देना है और स्पून से पराठे के ऊपर ही इसको अच्छे तरीके से फेंट लेना है। ठीक है, इसको अच्छे तरीके से फेंटी लगा लेंगे और ताकि जो जर्दी है इसकी ये अच्छे से मिक्स हो जाए और काली मिर्च नमक जो डाला है वो भी अच्छे तरीके से अंडे में आ जाए ताकि आपको सादा सादा सा ना लगे। इसके अलावा आप इसमें कुटी हुई लाल मिर्च डाल सकते हैं, प्याज, टमाटर, धनिया। मैंने सिर्फ आपको एक आइडिया देने के लिए कि आप इस तरीके से भी बना सकते हैं, इसको बनाए हैं। इन पराठों को आप सब्ज़ी के साथ खा सकते हैं, अंडे के साथ खा सकते हैं और सिंपल सॉस के साथ भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है नाश्ते में आप इसको बनाएं और बच्चों को दें। तो ये एक तरह से नीचे सिक गया है अच्छे तरीके से, तो अब इसको टर्न कर लेते हैं। तो देख सकते हैं कितना अच्छा पराठे का लुक आ गया है। अब दूसरे साइड तब तक सेकेंगे जब तक कि जो अंडे हैं वो अच्छे तरीके से चिपक जाएं पराठों पे और पक जाए अच्छे तरीके से। उसके बाद ये टेस्टी से मज़ेदार से अंडा पराठा आपका तैयार हो जाएगा। और कितना इजी है इसको बनाना ये तो आपने देख ही लिया। तो कभी कोई गेस्ट अचानक से आ जाए और आपको पराठे बनाने हों तो आप बहुत इजीली बना सकते हैं इस तरीके से। बस तवा ऐसा लें कि जिसमें ये चिपके ना, तो कोशिश करें कि नॉन स्टिक का पैन ले लें क्योंकि इसमें स्टिक नहीं होता, या फिर जिस पे आप पराठा बनाते हैं उस पे भी ये नहीं चिपकता। अब ये देखिए इस तरीके से मैंने रोल किया था ना, तो इसमें मैंने केचप लगा लिया है इस तरीके से। एक चम्मच मैंने थोड़ा सा केचप डाल के इसको स्प्रेड कर लेना है अच्छे तरीके से पराठों के ऊपर। तो इससे क्या होगा कि एक अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा और बच्चों को सॉस पसंद होता है तो आप इसमें मेयोनीज़ भी लगा सकते हैं और अपने पसंद के कोई भी और सॉस डाल सकते हैं। अब इसको रोल कर लूँगी इस तरीके से और इसको कर लेती हूँ बीच से कट, तो ताकि इसको इजी हो इसको खाना और सर्व करना दोनों ही। तो इस तरीके से आप देखिए मैंने कट कर लिया, बिल्कुल गर्मा गर्म आपके टेस्टी से पराठे बन के तैयार हो गए। no knead Paratha आपका तैयार है, Garlic Paratha. गार्लिक का इतना अच्छा टेस्ट आता है इन पराठों में, तो इसमें गार्लिक को अच्छे तरीके से फाइन चॉप करिएगा ताकि इसका ज़्यादा अच्छा टेस्ट आए। तो ये देखें अब इसको मैंने सर्व कर देना है इस तरीके से। आप इसको सॉस के साथ सर्व कीजिएगा या फिर मेयोनीज़ के साथ सर्व कीजिएगा और चाय के साथ, अचार के साथ खाएं, बहुत टेस्टी लगता है। तो ये थी आज की मेरी सिंपल और इजी रेसिपी और ये खाने में बहुत टेस्टी है। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो और इसी तरीके की और वीडियो देखने के लिए आ, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो I hope you like my video. अल्लाह हाफिज़।